Hi guys welcome back to my channel. ये मेरे पास हाथ आया है 61 ईयर्स एक लेडी का। इनके बेटे ने अपना हैंड एनालिसिस करवाया था मुझसे, फिर उन्होंने अपने बॉस का करवाया, फिर अपने पापा का और अब अपनी मम्मा का भी उन्होंने मुझे भेजा है हाथ। तो अगर आपको करेक्ट palmistry सीखनी है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ज़रूर और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपको भी अपना हैंड एनालिसिस करवाना है मुझसे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना ईमेल एड्रेस और फ़ी बताई है, आप मुझे मेल कर सकते हैं। और फ़ी पे करने के बाद ही आपको मैं अपना व्हाट्सएप नंबर दूंगी जहां पे आप अपने हैंड की इमेजेस और साथ में क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। इनका जो हैंड है वो बिल्कुल कम्प्लीटली स्क्वायरिश है, जो कि ये दिखाता है कि ये फिजिकल मेहनत वाले काम अच्छे से कर लेती होंगी। ये होम मेकर हैं, ये घर पे ही रहते हैं, कोई भी ये जॉब नहीं करते, ना ये इनका कोई बिजनेस है। तो उस तरह से ये जो स्क्वायरिश हैंड है इनको बहुत हेल्प करता होगा इस काम में, अपने घर के काम काज ये अच्छे से कर लेते होंगे। और साथ में इनका जो थंब है उसका लॉजिक पार्ट भी काफ़ी बड़ा है, जो ये दिखाता है कि कोई चीज़ की जैसे प्लानिंग करनी है, कोई डिसीजंस लेने हैं तो वो भी अच्छे से ले पाते होंगे। तो और साथ में जो इनका थंब का जो ऊपर वाला पोर्शन है, इनकी विल पावर भी बड़ी अच्छी है। जैसे वही बात आ गई कि जहाँ पे एनर्जी की ज़रूरत है वहाँ पे एनर्जी भी अच्छे से लगा लेते हैं। काम करने कम, काम करने के लिए हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है तो वो भी इनके अंदर है। और इनके थंब पे एक बहुत ही अच्छा साइन बनता है, वो बनता है आई साइन। तो इनके थंब पे ये बहुत बढ़िया साइन बनता है। ये टेन लकीएस्ट साइन में से एक साइन माना जाता है। ऐसे जो लोग होते हैं वो अपनी लाइफ में बहुत अच्छा बैंक बैलेंस जो है बना पाते हैं और ऐसे लोगों के बैंक में अच्छे खासे पैसे भी रहते हैं। तो आपके हस्बैंड का जब मैंने हाथ देखा था तो उनका भी अच्छा था, पर उनका यहाँ से हल्का खुला हुआ था। तो आपने बताया था कि आपके खर्चे वर्चे होते रहते हैं मेडिसिन्स वगैरह पे बहुत, तो आपको मैंने बोला था कि मैं आपका देखूंगी थंब, अगर आपका अच्छा है तो आप अपने जो अपने नाम पे अकाउंट खुलवाएं और वहाँ पे पैसे ज़्यादा डिपॉजिट कराएं तो वहाँ पे सेव रहेंगे। तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आपके हस्बैंड जो हैं आपके नाम पे अकाउंट खुलवा के वहाँ पे सेव अपने पैसे जो है वो सेव कर सकते हैं, तो वहाँ पे सेव रहेंगे। तो ये बहुत अच्छा साइन है। आ, उसके बाद फिंगर्स को देख लेते हैं। फिंगर्स जो हैं इनकी ठीक हैं, अच्छी हैं, पावरफुल हैं। तो जो इनकी फिंगर्स हैं जुपिटर सीधी है और जुपिटर और जो इनकी सन फिंगर है वो इक्वल लेंथ लिए हुए है। तो आप बहुत बैलेंस्ड हो, आप बिल्कुल भी ऐसे नहीं करते हो कि कहीं पे जहाँ पे पैसे नहीं खर्च करने होते वहाँ पे आप कर देते हो। आप बैलेंस होके बैलेंस्ड होके चलते हो। आप रिस्की इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी नहीं करते हो, ना ही उसकी फेवर में हो आप। आप बहुत अच्छे से, मतलब ज़्यादातर आप डिफेंसिव आप ज़्यादा हो पैसों के मामले में। जहाँ पे आपको लगे कि यहाँ पे रिस्क है पैसों को लेके, वहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट करना नहीं पसंद करते हो, या फिर कोई आपसे सजेशन ले तो आप उसको मना करते हो। तो ये आपका नेचर है।
और एक और बात, आपका जो थंब है वो काफ़ी अच्छी लेंथ लिए हुए है, तो आप जो हो वो बहुत अच्छे से अपने अंडर काफ़ी लोगों को मैनेज करने की क्षमता रखते हो। ऐसे लोग जो होते हैं उनकी लीडरशिप क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। आपकी जुपिटर फिंगर भी अच्छी और हल्की क्रुक है, तो आपका, आपके अंदर ये चीज़ है कि आप एक अच्छे, मतलब आपके अंदर ना लीडरशिप क्वालिटी बहुत ज़्यादा है। और आपकी जो छोटी फिंगर है ये भी पीछे को जा रही है, ये भी दिखा रही है कि आप एक अच्छे लीडर बन सकते हो। जैसे अभी तो आपकी एज सिक्सटी वन है, अब पता नहीं आप कुछ करना चाहते हैं कि नहीं। आपसे मैंने बात की तो मुझे लगा नहीं आपकी बातों से कि आप यही पूछ रहे थे कि मेरा हेल्थ का कैसा रहेगा ये वो, लेकिन मैं आप जैसे कि पूरा हाथ आपका analyse कर रही हूँ तो मैं वो चीज़ें भी जो आपके अंदर हिडन क्वालिटीज़ है मैं वो भी आपको बताऊँगी कि क्या है। तो आपके आप, आप एक बहुत अच्छी लीडर बन सकते हो, आप एक टीम को लीड कर सकते हो। अगर आप वो चीज़ नहीं, उसमें नहीं जाते हो तो आप घर में रह के आप सबको बहुत अच्छी सजेशंस और साथ में आपके अंदर ये चीज़ है कि आप थोड़ा सा उस तरह से चलते हो कि मेरी सुनो, ऐसे करके आपका है। तो आप एक बहुत अच्छे मतलब कि लीडर बन सकते हो अगर आप बनना चाहिए चाहो तो, वरना आप घर रह के भी बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हो सारी चीज़ों को। तो आपके अंदर ये क्वालिटी है। आपकी छोटी फिंगर के से मुझे पता चल रहा है कि आपकी शायद आपके पापा से आपके जो थॉट्स हैं वो नहीं मिलते हैं। दो, दोनों पेरेंट्स में से एक के साथ ऐसे लोगों के थॉट्स नहीं मिलते हैं या उनकी थोड़ी बहुत अनबन रहती है, तो ये चीज़ होती है। और उसके बाद मैं देख लेती हूँ दूसरी फ़ोटो में जाके, क्योंकि इस फ़ोटो में कोई भी लाइन क्लियर नहीं दिख रही है। आपकी मैंने बहुत बहुत सारी फ़ोटोग्राफ्स मंगवाई थी और वो सारी की सारी जो फ़ोटोग्राफ्स हैं ये सारी आपकी फ़ोटोग्राफ्स हैं, तो इसमें से बहुत सारी ऐसी हैं जिसमें कि बिल्कुल भी कोई लाइन नहीं दिख रही थी। तो कोई हम एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि ये वाली यहाँ पे मुझे दिख रही है, ये जो आपने फिर इंक उतार के भेजी थी वो थोड़ी ठीक आ गई थी। तो हम यहाँ से देख लेते हैं आपका मर्करी माउंट। तो आपके हाथ पे जो मर्करी माउंट है वो बहुत अच्छी आ, बहुत अच्छा उभार लिए हुआ है। आपका मर्करी माउंट बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि यहाँ से देखो बाहर की तरफ निकल रहा है। तो अगर आप बिजनेस वगैरह करते या फिर नौकरी भी कुछ भी करते तो आप बहुत अच्छे से, आपके अंदर वो चीज़ होती कि आप चीज़ों को analyse बहुत अच्छे से कर पाते हो, मतलब आप चीज़ों को, को का जो कंक्लूजन है वो बहुत अच्छा निकाल लेते हो। ये चीज़ आपको घर के, घर में बहुत हेल्प करती होगी, जैसे आप अच्छे से घर को चलाना, कैसे क्या चीज़ करनी है वो सब आपको अच्छे से आता है। और यहाँ पे जो खड़ी लाइंस हैं आपके मरकरी पे वो दिखा रही है लिक्विड मनी को कि आपके हाथ में हमेशा रहेगी। बेशक आपने नहीं कमाया, लेकिन जैसे आपके बेट, बेटा बेटा कमा रहा है, आपके हस्बैंड है, तो वो चीज़ होगी तो उनको ये हेल्प, ये चीज़ उनको हेल्प करेगी, क्योंकि आप नहीं कमा रहे हो तो आपके हाथ में जो भी लकी साइंस है पैसे को लेके वो उनको हेल्प करेंगे, क्योंकि वहीं से आपको पैसे मिलने हैं। इस वजह से फैमिली मेम्बर आपके वो हैं, उधर से ही आपको मिलना है, तो वो चीज़, ये चीज़ उनकी तरफ उनको चली जाएगी और वहाँ से आपको भी मिलेंगे। तो आपके हाथ में कभी भी लिक्विड मनी की कभी कमी नहीं रहेगी। और आप, आपके अंदर हीलिंग क्वालिटी बहुत ज़्यादा है, दूसरों का दुख वगैरह आपसे देखा नहीं जाता, और साथ में आप दूसरों को मतलब कि दिलासा बहुत अच्छा दे लेते हो। तो ये क्वालिटी आपके अंदर है। बाकी आपका जो सन माउंट है वो भी अच्छा है। यहाँ से दबा हुआ है तो ऐसे लोगों का क्या रहता है, थोड़ा सा ना, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लेवल हल्का सा लो रहता है। कोई भी बड़ा डिसीजन लेने से पहले वो बहुत ज़्यादा सोचते हैं और थोड़े से वो डगमा डगमगाए रहते हैं अपनी लाइन पे कि हम क्या बोलें, मतलब ये ठीक भी होगा कि नहीं, ऐसे करके हो, होता है। तो ये चीज़ है, पर ऐसे आपका सन माउंट अच्छा है। काफ़ी ज़्यादा ये रिस्पेक्ट वगैरह, जैसे रिश्तेदारों में रिस्पेक्ट मिलनी, आगे पीछे आस पड़ोस के लोग आपको रिस्पेक्ट ज़रूर करते होंगे। आ, तो यहाँ से सन लाइन आपकी शुरू हो रही है जो ऐसे करके है, और यहाँ पे हल्की मुझे गायब दिख रही है और उसके बाद ऐसे जा रही है, हल्का सा यहाँ पे क्रॉस बना रही है। तो ये जो सन लाइन है ये आपको रिस्पेक्ट देगी सोसाइटी में। कल को अगर आप, जैसे मैंने बोला कि आप अच्छे लीडर बन सकते हो, तो उसमें ये आपको बहुत हेल्प करेगी, क्योंकि you never know, कोई भी कुछ भी स्टार्ट कर सकता है किसी भी एज में। तो मे भी हो सकता है कभी अगर आप ऐसा कुछ सोचो तो ये चीज़ उसमें आपको बहुत अच्छी हेल्प करेगी। अगर आप नहीं करोगे तो भी कोई बात नहीं, ये आपको अपने रिलेटिव्स में, अपने घर में, अपनी नेबरहुड में आपको रिस्पेक्ट दिलाएगी। ये चीज़ है आपके हाथ पे। और क्रॉस होने का यहाँ पे मतलब है सन पे कि आप के पापा के साथ नहीं बननी, मतलब थोड़े वही जैसे मैंने बताया कि थॉट वगैरह नहीं मिलते हैं, तो उस तरह का वो चीज़ है। और नॉलेज लाइन भी है आपके हाथ में, तो आपको एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में बहुत अच्छी नॉलेज रहेगी जिसमें कि आप इंटरेस्ट रखते हो। अब मैंने नहीं पूछा आपसे या किसमें, लेकिन जो भी आपका इंटरेस्ट का सब्जेक्ट है, कोई ऐसी चीज़ है जैसे आप कुकिंग अच्छी करते हो तो उसमें आपको बड़ी अच्छी नॉलेज रहेगी, या फिर आप कोई और चीज़ करते हो उसमें आपको अच्छी नॉलेज रहेगी। तो वो चीज़ भी देखी मैंने। और उसके बाद हम देख लेते हैं आपके सन माउंट पे कोई और साइन बनता है कि नहीं। यहाँ पे मुझे लग रहा है कि स्क्वायर साइन बने। आप बहुत बहुत ज़्यादा थिन लाइंस हैं आपके हाथ पे, जो बहुत मुश्किल से मैं देख पा रही हूँ। सन माउंट पे यहाँ पे हल्का सा छोटा सा एक ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पे, जो मैं शायद ड्रॉ भी नहीं कर पाऊँगी। और एक ट्रायंगल मैंने ऐसे करके देखा था, वो दूसरी इमेज में क्लियर था, लेकिन है यहाँ पे। ऐसे लोगों की अपनी प्रॉपर्टी, अपने एसेट्स वगैरह रहते हैं ज़रूर, तो आपके भी होंगे ज़रूर। जैसे मतलब आपके मे बी आपके नाम पे कोई प्रॉपर्टी खरीदी हो या आपके पास अपने एसेट्स वगैरह हों तो वो डेफिनेटली रहेंगे ज़रूर। तो ये चीज़ है। स्क्वायर साइन भी अच्छा है, प्रोटेक्शन देता है, जैसे मैंने बताया कि रिस्पेक्ट वगैरह, क्योंकि स्क्वायर साइन हेल्प करता है जब कोई नौकरी करे तो वो उसका, उसकी जॉब जो होती है वो आ, मतलब मल्टी कंट्री में या मल्टी स्टेट में फैलती है। लेकिन अगर आप जैसे कुछ नहीं करो, आप घर पे हो, तो आपका रहेगा कि आपको ये प्रोटेक्शन देगा किसमें, आपकी रिस्पेक्ट में, क्योंकि वही चीज़ है जो कि आपको सोसाइटी से मिलेगी और जो आपको हेल्प। और ऐसे लोग फेमस भी रहते हैं आगे पीछे, जिनका सन अच्छा होता है तो लोग उनको काफ़ी जानते हैं, जहाँ पे भी वो रहते हैं तो वो एरिया के लोग उनको जानते हैं।
ये भी चीज़ है। और उसके बाद सन पे बाकी और कोई साइन मैं नहीं देख पा रही हूँ। सन लाइन आपकी मैंने बताया था, यहाँ से ये ऐसे करके जो आ रही है वो अच्छी है, यहाँ काफ़ी ऐसे ऐसे करके दो तीन है, तो अच्छा है। सनलाइन जो है वो आपको वही मैंने जैसे बताया कि रिस्पेक्ट दिलाएगी। अब हम चलते हैं आपके सैटर्न पे। तो सैटर्न पे यहाँ एक फ़िश है जो लास्ट में बन रही है, आपके इस, इसके नीचे सैटर्न की फिंगर के नीचे बन रही है, तो बहुत अच्छी ये बढ़िया चीज़ है। लास्ट में फ़िश बन जाना मतलब ला, लाइफ के एंड तक आपके पास पैसे रहते हैं ज़रूर। पैसों के मामले में आपको कभी भी कोई कमी नहीं होने वाली है, वो चीज़ दिखा रही है। और ऊपर से आपकी जो आपका सैटर्न है वो ठीक है, अच्छा है, जितना कि दबा होना चाहिए उतना दबा है, कोई भी ओवर डेवलप्ड नहीं है। तो इसके नीचे फ़िश दिखी हमको, और फ़िश जिनके सैटर्न के नीचे आ जाए वो उनके पास पैसे रहते हैं बहुत सारे, लेकिन लोगों को वो नहीं शो ऑफ नहीं करते हैं। पैसे हैं उनके पास है, लेकिन उनको शो ऑफ करना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता, तो वो इस तरह के लोग होते हैं। और लोगों को भी नहीं पता होता है कि इनके पास इतना पैसा है, मतलब क्योंकि जो शो ऑफ करेगा उसी के लिए लोग सोचते हैं कि हाँ बहुत पैसा है इनके पास, लेकिन जो नहीं सिंपल बन के रहेगा उनके लिए लोग सोचते हैं कि नहीं इतना कोई ख़ास नहीं है, तो वैसे आपका है। और सैटर्न पे मुझे चाहिए स्क्वायर साइन, क्योंकि वो आपकी हेल्थ को प्रोटेक्ट करेगा, तो मैं वही चीज़ यहाँ पे ढूंढ रही हूँ कि कहीं पे मुझे स्क्वायर साइन मिल जाए सैटर्न पे। तो यहाँ पे इधर की तरफ एक स्क्वायर साइन छोटा सा बन रहा है, छोटा सा, तो हाँ ठीक है, सैटर्न के नीचे स्क्वायर साइन मिल गया, मतलब आपके पैसे और आपकी हेल्थ में प्रोटेक्शन मिल गई हमको। आपने बताया था कि आपको बहुत प्रॉब्लम है, आपको डाइजेस्ट नहीं होता खाना, डायरिया वगैरह होता है, आपको बाहर का खाना नहीं खा सकते हो, लिमिटेड चीज़ें ही आप खाते हो, उसके अलावा आप कुछ नहीं खा पाते हो, इस वजह से आप बाहर भी घूमने नहीं जा पाते हो। तो वो चीज़ को इसने प्रोटेक्शन दी है आपको थ्रू आउट लाइफ। आपको आपने बताया था काफ़ी टाइम से आपको ये प्रॉब्लम चल रही है, तो इसने प्रोटेक्शन ज़रूर दी है, आगे भी ये चल के देगा ज़रूर। आपकी लाइफ लाइन में मैंने देखा है कि 62 63 की एज में आके है कोई प्रॉब्लम, वो हम, हम बाद में डिस्कस करेंगे। और उसके बाद सैटर्न जो है आप का ठीक है, उसके नीचे मैं और कोई साइन नहीं देख पा रही हूँ। स्क्वायर साइन मुझे चाहिए था, वो मिल गया, जो कि अच्छा है। यहाँ पे भी एक स्क्वायर बन ही रहा है, लेकिन ये उसके साथ बन रहा है आपकी फेट लाइन के साथ, तो हाँ ये भी प्रोटेक्शन दे देगा आपको उस तरह से जैसे देनी चाहिए, क्योंकि ये इसके साथ बन रहा है, सैटर्न की लाइन के साथ, फेट लाइन के साथ बन रहा है, तो ये इस पर्टिकुलर टाइम में प्रोटेक्शन दिखा रहा है, एक्चुअल में ये ये काम कर रहा है। लेकिन हाँ ये आपकी हेल्थ को भी प्रोटेक्ट करेगा ज़रूर, तो वैसी कोई बड़ी मतलब प्रॉब्लम नहीं आएगी। और उसके बाद हम जब जुपिटर को देख लेते हैं तो जुपिटर फिंगर भी आपकी अच्छी थी और जुपिटर माउंट आपका काफ़ी अच्छा है, तो आप कुकिंग बहुत अच्छी करते हो, आप न्यूट्रिशियस खाना बनाते हो, आपका जो हाथ है कुकिंग में बहुत अच्छा है। और ऐसे जो लोग होते हैं वो थोड़े फूडी भी होते हैं, लेकिन जैसे आपने बताया आपको कुछ लिमिटेड चीज़ें ही खानी है, तो लेकिन आप हो फूडी, आपका मन करता होगा ज़रूर खाने का। तो जुपिटर जिनका अच्छा हो जाए उनका क्या हो जाता है कि वो आ, मतलब जो भी वो अपनी लाइफ में करते हैं उससे वो सेटिस्फाइड होते हैं। उनको कोई भी ये नहीं दिल में रहता है कि मैंने ये नहीं किया, मैंने वो नहीं किया अपनी लाइफ में। जो आपने किया अभी तक, जो भी किया वो आप उससे सेटिस्फाइड और आगे भी चल के रहोगे। और जुपिटर अच्छा है आपका, बढ़िया है।
तो ये भी काफ़ी मतलब कि वो अच्छी चीज़ होती है और यहाँ पे एम्बिशन लाइन भी है। एम्बिशंस वगैरह भी आपके दिमाग में चलते होंगे, लेकिन ये लाइफ लाइन से उठ रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप सोचते तो बहुत कुछ हो अपने दिमाग में, आज तक सोचते में भी आए होंगे कि मैं ऐसे करूँ, मैं ऐसे करूँ, एम्बिशन कोई ना कोई दिमाग में कोई प्लानिंग चलती, लेकिन उसको आप पूरा नहीं कर पाए। क्योंकि जब आपकी ये चीज़ लाइफ लाइन से उठती है तो उस सोच बहुत चलती है, लेकिन पूरा करने के लिए प्लानिंग जो होती है उसकी कमी रह जाती है। तो वो चीज़ है। वैसे एम्बिशन लाइन अच्छी होती है, आ, ये अगर हो तो बंदा कुछ ना कुछ एक टाइम पे आके कर ही लेता है। और साथ में यहाँ पे मैं देख रही हूँ एक छोटा सा क्रॉस साइन, तो क्रॉस साइन अच्छा रहता है, मैरिड लाइफ अच्छी जाती है, छोटे छोटे क्रॉस अच्छे रहते हैं जुपिटर पे, जो आपके जुपिटर पे है। और उसके बाद मुझे लगता है जहाँ पे रिंग ऑफ सोलोमन भी होंगी ज़रूर, क्योंकि ऐसे लोगों को palmistry, एस्ट्रोलॉजी वगैरह में इंटरेस्ट रहता है और अपने काम को लेके बहुत बहुत ज़्यादा ही फेथफुल होते हैं। तो आप भी हो, जैसे आप घर का काम करते हो, घर संभालते हो, तो उसमें आप बहुत ज़्यादा फेथफुल हो। वो ये दिखा रहा है जुपिटर आपका। और उसके बाद हम देख लेते हैं इनर मार्स और आउटर मार्स को। तो आपके इनर मार्स जो है ठीक ठीक जगह लिए हुआ है, आउटर मार्स आपका बहुत अच्छा है। तो आपके अंदर बॉडी में जैसे आपने बताया था आपको ये जो प्रॉब्लम है इससे थोड़ा सा वीकनेस वगैरह भी हो जाती होगी आपको। तो हाँ, आपको प्रॉब्लम होती है, बॉडी आपको अलाउ नहीं करती है कोई भी काम करने से, लेकिन आपकी जो अंदर विल पावर है ना वो बहुत ही ज़्यादा है। तो वो ही आपको उठा के आपका सारा आप काम कर पाते हो, घर का भी सारा कुछ मैनेज कर रहे हो, क्योंकि आपकी विल पावर बहुत अच्छी है। वो चीज़ है। एक बार आपको उठने में प्रॉब्लम होती है, लेकिन जब आप उठ जाते हो फिर आप सारा काम ख़त्म करके ही बैठते हो। तो ये आपका नेचर है। बाकी ठीक है, इम्यून में थोड़ी सी गड़बड़ रहेगी क्योंकि आपका इनर मार्स इतना बढ़िया नहीं है जितना आउटर है, तो इम्यून में थोड़ी बहुत गड़बड़ लेगी, फिर भी उसके बावजूद भी ये चीज़ आपको अच्छी आ, मतलब कि एनर्जी प्रोवाइड करेगी। तो वो चीज़ है। बाकी मैंने देखा मार्स में आपका ऐसे कुछ नहीं, एक्सीडेंट वगैरह के लिए भी पूछा था, तो उसके लिए मैं देखती हूँ कोई स्टार साइन तो नहीं है। स्टार साइन नहीं है, उल्टा यहाँ पे स्क्वायर साइन बन रहा है। आपके हस्बैंड के हाथ पे भी थे ये स्क्वायर साइन, इंडिविजुअल बन रहे थे, तो ये प्रोटेक्शन दे देते हैं, उस चीज़ से बचाव कर देते हैं, क्योंकि यहीं से हम देखते हैं ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। बाकी सैटर्न में भी कोई ऐसी बैड साइन नहीं है, तो ऐसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आ, उसके बाद यहाँ पे कोई और साइन नहीं दिख रहा है मुझे, तो ठीक है, आपका इनर मार्स ठीक है। उसके बाद आपका आ गया वीनस, तो इस फोटो में वीनस पूरा नहीं आया। वीनस आपका बहुत अच्छी जगह लिए हुए है। वीनस भी एनर्जी प्रोवाइड करता है बॉडी को, तो आपका वीनस अच्छा है। इस फोटो में ऐसा लग रहा है कि छोटा है, लेकिन नहीं, ये फोटो एक्चुअली थोड़ी ऊपर से ली हुई है, तो इस वजह से ऐसा है। वीनस आपका बहुत अच्छी जगह लिए हुआ है और लग्जरी लाइंस भी हैं, तो लग्जरी लाइंस भी हैं, लग्जरी है आपकी लाइफ में, ठीक ठाक लग्जरी है आपकी लाइफ में, जैसे कि आपको चाहिए, जितनी आपको चाहिए तो वो है। और उसके बाद आपके वीनस में कोई भी प्रॉब्लम मुझे नहीं दिख रही है और कोई भी साइन नहीं है। खड़ी लाइन है, लेकिन आप कोई कुछ करते नहीं हो, आप घर पे ही हो। खड़ी लाइन तब चाहिए होती है जब आप कोई मतलब काम करते हो, वर्किंग हो, तब ज़्यादा देखी जाती है। उसके बाद हम देख लेंगे वीनस पे भी ऐसा कोई भी मुझे बैड साइन नहीं दिख रहा है, सब ठीक है। और उसके बाद देख लेंगे मून को। मून आपका मुझे <coughs> जहाँ तक फोटोग्राफ्स में देखा साफ है एकदम, तो मून पे मुझे कोई भी, मैंने सारी फोटोग्राफ्स में देख लिया, मुझे कोई साइन नहीं दिख रहा है, पता नहीं है फ़ोटो में नहीं आया या क्या चीज़ है, लेकिन मून आपका बिल्कुल साफ़ है तो आप मतलब काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग सोच रखते हो। अगर आप सोचते भी हो, ज़्यादा अगर डीप जाते भी हो तो आपकी सोच ज़्यादातर मतलब जो पहले तो नेगेटिव आती है, लेकिन उसके बाद आप उस चीज़ उस नेगेटिव चीज़ को संभाल भी ले, लेते हो अपनी पॉजिटिविटी से। तो ये चीज़ अच्छी है आपके हाथ पे मून पे कोई भी ज़्यादा कोई मुझे वो एनजाइटी लाइंस नहीं दिख रही हैं। तो ये अच्छी चीज़ है आप किसी भी सिचुएशन को फेस कर सकते हो अपनी लाइफ में क्योंकि आपकी माइंड लाइन भी वही चीज़ दिखा रही है क्योंकि माइंड लाइन ऐसे करके जाके ऐसे ऐसे उठ रही है जो कि डिफेंसिव मार्स की तरफ़ है। तो वो चीज़ है। मून आपका एकदम ठीक है, बढ़िया है, एक ब्रांच लाइफ लाइन की आपके मून में आ रही है। तो आप बोल रहे थे कि क्या हम कोलकाता से दूर जाके रहेंगे कि नहीं? आप असम के हो, आपका डेट ऑफ़ बर्थ, आपका जो बर्थ प्लेस है, सॉरी, वो असम का है। तो आपने पूछा कि दूर, अब ये चीज़ ने आपको दूर वैसे ही भेज दिया है, कैलकाटा आपको भेज दिया, अब इससे दूर भी आप जा सकते हो, ऐसी बात नहीं है। आपका फॉरेन कनेक्शन भी मुझे दिख रहा है थोड़ा बहुत, क्योंकि आपकी ये जो लाइन है वो सन को देख रही है, तो फॉरेन कनेक्शन दिखा रही है। तो आप मून भी आपका अच्छा है, साफ़ है। हो सकता है आने वाले टाइम पे आप फॉरेन घूमने जाओ। सेटलमेंट का मैं कुछ नहीं बोल सकती हूँ, हाँ हो सकता है आप घूमने फिरने जा सकते हो। और कैलकाटा से अगर आप दूर आपके मतलब बेटे की ट्रांसफ़र वगैरह हो जाती है या कुछ इस तरह से हो जाता है, तो डेफिनेटली आप वहाँ से भी दूर आप जा सकते हो, किसी और जगह में आप जा सकते हो, चांसेस है। तो वो चीज़ मैंने बता दी आपको। बाकी आपका डिफेंसिव मार्स, आउटर मार्स ठीक है। अब हम देख लेते हैं लाइंस को। तो ये आपकी हार्ट लाइन है। हार्ट लाइन जो है वो दिखा रही है कि वैसे तो ठीक है आप काफ़ी स्ट्रांग हो, लेकिन आप थोड़े से वो इमोशनल भी हो बहुत ज़्यादा, मतलब आप जल्दी इमोशंस में आ जाते हो, जल्दी आप दूसरे पे तरस खा जाते हो और आप हर्ट बहुत जल्दी हो जाते हो। छोटी सी बात अगर आपको कोई मजाक में भी कहते हो तो उसको भी आप सीरियसली लेके हर्ट हो जाते हो। तो ये आपकी हार्ट लाइन बता रही है। और उसके बाद हार्ट लाइन आपकी जुपिटर में जा रही है, तो जो दिखा रही है कि आप लोगों का भला करना आपको बहुत अच्छा लगता है, लोगों पे तरस बड़ी जल्दी आ जाता है, आप फटाफट से आप मदद करना शुरू कर देते हो लोगों की। तो इसमें क्या प्रॉब्लम हो जाती है कि आपका फ़ायदा भी लोग उठा सकते हैं, ऐसी सिचुएशन भी आ सकती है कि आपका लोग फ़ायदा उठाएं, तो आप उस चीज़ से बचिएगा ज़रूर, हेल्प कीजिए लेकिन थोड़ा सेफर साइड पे रह के, तो वो चीज़ है। बाकी हाँ, जैसे मैंने बताया था आपको कि आप मतलब आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटी है, तो आप कोई जैसे एनजीओ वगैरह टाइप्स कुछ इस तरह का भी कुछ कर सकते हो, क्योंकि हार्ट लाइन आपकी सीधे जुपिटर में जा रही है, तो वो चीज़ आप कर सकते हो आने वाले टाइम पे। तो ये चीज़ देखी मैंने। और उसके बाद आपकी हार्ट लाइन ठीक है, थोड़ी बहुत ब्लड के रिलेटेड थोड़ा जैसे होता है कि हार्ट के रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम रहने का डर है, बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन थोड़ा बहुत है, ज़्यादा कुछ इतनी प्रॉब्लम नहीं है। और उसके बाद आगे आपकी माइंड लाइन जो कि थोड़ी सी पीछे होके चल रही है, तो माइंड लाइन से आपका ये पता चल रहा है कि आप थोड़े से इंडिपेंडेंट नेचर के हो, आप अपने डिसीजंस में किसी का भी इंटरफेरेंस ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते हो। आप डिस्कस करना पसंद करते हो, लेकिन लास्ट में जो डिसीजन रहेगा वो आपका ही होगा। और आपने बड़ी ही जल्दी अपने आप को संभाला हुआ है, मतलब छोटे जब आप, आप थे तो आपने अपने काम खुद ही करना शुरू कर दिए थे, मतलब जैसे मम्मी जैसे काम करते हैं सबके बच्चों को देखभाल वगैरह तो आपने अपने आप को खुद ही पहले से ही संभालना शुरू कर दिया था छोटे होते से ही। तो आप काफ़ी इंडिपेंडेंट नेचर के हो और अभी भी आप वैसे ही हो। तो आपका ये है कि माइंड लाइन आपकी अच्छी है, ठीक है। यहाँ से हल्की सी है डिस्टर्ब तो ये जो एज रही है फोर्टी टू की एज तक फोर्टी ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फाइव के बाद से फोर्टी टू की एज तक थोड़ी बहुत डिस्टर्बेंस थी, उसके बाद आपकी माइंड लाइन एकदम ठीक है, जो कि इस वक्त जो एज चल रही है आपकी, उसमें मैं आपका बता रही हूँ। और उसके बाद आ, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, माइंड लाइन तभी भी देखी जाती है अगर आपने बिज़नेस करना हो या जॉब करनी हो तो वो मैं डिस्कस नहीं करूँगी यहाँ पे, क्योंकि वो आप नहीं करते हो तो वैसे आपकी माइंड लाइन ठीक है, कोई भी वैसी परेशानी मुझे नहीं दिख रही है। उसके बाद लाइफ लाइन का देख लेते हैं। तो लाइफ लाइन आपने हेल्थ के बारे में पूछा है तो लाइफ लाइन ज़्यादा हम डिटेल में देखेंगे। तो आपने बताया कि शुरू से काफ़ी पहले से ही आपको ये सब प्रॉब्लम शुरू हो गई है कि आप मतलब ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं खा सकते, कुछ लिमिटेड चीज़ें ही हैं जो आप खा पाते हो, वरना आपको आप बीमार पड़ जाते हो। तो हाँ, सामने दिख रहा है कि आपकी जो लाइफ लाइन है वो बिल्कुल सीधी है और यहाँ से काफ़ी ज़्यादा शेड हुई है। तो आ, आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हाँ चलना शुरू हो गई थी शुरू से ही और सीधी लाइफ लाइन होने की वजह से इसने आपको प्रॉब्लम दी है पूरी उम्र। और इसके साथ साथ में एक मार्स लाइन भी है जो चले जा रही है। आपकी लाइंस बहुत ज़्यादा थिन है, इस वजह से यहाँ पे देखना मुश्किल हो रहा है मेरे लिए। मैं दूसरी इमेज में जाती हूँ। इस इमेज में मुझे दिख रही है आपकी मार्स लाइन, ये देखिए यहाँ से ऐसे करके जा रही है, ये आपकी लाइफ लाइन है। तो मार्स लाइन का सपोर्ट आपको शुरू से ही मिला है। मार्स लाइन को आपका सपोर्ट तभी आप आ, ने इतना टाइम निकाल लिया इस प्रॉब्लम के साथ। तो मार्स लाइन का सपोर्ट आपको शुरू से ही है, लेकिन एक प्रॉब्लम है आपकी जो लाइफ लाइन है वहाँ पे एक प्रॉब्लम मुझे दिखी है। तो एक मिनट हम देख लेते हैं। यहाँ पे एक आइलैंड साइन है, तो अभी आप ज़्यादा घबराइएगा नहीं। ये एक आइलैंड साइन यहाँ पे मुझे दिखा है जो कि 61 की एज के बाद से मुझे जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ वो हुआ है, या 61 की एज के बाद से या 65 की एज में आके ये आइलैंड साइन है। 65 से लेके 70 की एज तक आपको ज़्यादा ध्यान रखना है अपनी हेल्थ का। आपको ये है कि आपको और थोड़ी प्रॉब्लम बढ़ सकती है, ठीक है, या ये प्रॉब्लम या कुछ और हेल्थ इश्यूज़ आ सकते हैं, या फिर कोई ऐसी चीज़ हो सकती है जो आपको थोड़ी टेंशन दे दे। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा कुछ, क्योंकि यहाँ पे एक छोटा सा ट्रायंगल साइन भी इसके ऊपर बन रहा है। तो ट्रायंगल साइन एक अच्छा साइन माना जाता है। लाइफ लाइन पे अगर ट्रायंगल साइन आ जाए तो वो कोई अच्छी चीज़ करवाता है उस टाइम पे। अगर प्रॉब्लम, अगर बैड साइन के साथ अगर आपका अच्छा साइन भी बन रहा है, गुड साइन भी है, तो वो चीज़ उसकी थोड़ी कम हो जाती है। तो यहाँ दो दो ट्रायंगल साइन है जो कि इस तरह से बन रहे हैं, इसके साथ ही है, इस आइलैंड के साथ ही है, और एक मार्स लाइन यहाँ तक है। अब मैं देख रही थी कि यहाँ पे कोई मार्स लाइन है कि नहीं है, लेकिन मुझे कोई मार्स लाइन दिख रही है। यहाँ पे हल्का सा एक इंप्रेशन है, शायद ये है, लेकिन ये थोड़ी सी दूर भी है। तो बहुत बड़ा कुछ इशू क्रिएट नहीं होगा, ऐसा नहीं आप सोचिए कि बहुत कुछ हो जाएगा, क्योंकि अगर ये एरिया शेडो ही होता और यहाँ पे कोई लाइन आपको आके यहाँ पे डीप कट मतलब कर रही होती तो फिर यहाँ पे बहुत गड़बड़ हो सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं दिख रहा है मुझे। तो ये एरिया यहाँ पे ये दिखा रहा है कि ये पाँच साल आपके लिए टफ हो जाएंगे, सिक्सटी फाइव से लेके सेवेंटी की एज तक। थोड़ा सा मैं नहीं कह रही हूँ कि आपको ये जो प्रॉब्लम है यही बढ़ जाएगी, क्या पता कोई और चीज़ हो सकती है, कोई मेंटल टेंशन भी आ सकती है, वैसे करके भी कुछ हो सकता है, लेकिन वो इतनी मतलब ऐसे नहीं होगी कि आप बिल्कुल ऐसे बोलोगे कि पता नहीं अब क्या हो गया, सब ख़त्म हो गया, ऐसा नहीं है। मतलब हो सकता है कुछ मंथ्स के लिए ही आए और उसके बाद वो चली जाए, ऐसा भी है। तो क्योंकि मेरे एक रिलेटिव ही हैं तो उनका भी ऐसे आइलैंड साइन ऐसे करके बना था, वो कोई डेढ़ महीना हॉस्पिटलाइज्ड रहे थे और काफ़ी मतलब उनको प्रॉब्लम झेलनी पड़ी थी, लेकिन फिर वो वापस घर आ गए थे। कुछ इस तरह से नहीं था कि उनको तीन चार साल तक मतलब कोई प्रॉब्लम झेलनी पड़ी, तो इस तरह से कुछ हो सकता है। तो ये चीज़ मैंने आपको बता दी कि यहाँ पे मुझे एक साइन है जो ठीक नहीं दिखा है, तो इसमें कुछ प्रॉब्लम आ सकती है, उसके बाद सब ठीक है, सब वैसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये हमने लाइफ लाइन का देख लिया और उसके बाद आ गई आपकी फेट लाइन। जो फेट लाइन है मून से स्टार्ट हो रही है और सीधी चल रही है। जब तक आपकी एज 41 42 की एज तक आप पहुँचे तब तक आपका बहुत ही बढ़िया रहा है पैसों के मामले में। ये वही चीज़ दिखा रही है। अगर आपकी आप नौकरी नहीं कर रहे हो तो आपके हस्बैंड के लिए ये चीज़ है। आ, तो अगर आपके हस्बैंड के भी मैंने देखा था तो वहाँ डबल माइंड लाइन थी उनकी, तो वो अच्छा था। तो लेकिन जो आपका मैं दिखा रही हूँ कि वो फोर्टी वन फोर्टी टू की एज तक सब बढ़िया था, लेकिन उसके बाद फिर हाँ उसके बाद फिर ये हो गया कि पहले मुझे लगा कि यहाँ पे कुछ भी नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक फ़िश साइन बन रहा है, तो बहुत ही बढ़िया। फ़िश साइन 43 की एज तक काफ़ी अच्छा और अच्छा रहा पैसे के मामले में। और फिर क्या हुआ कि यहाँ पे एक ओवरलैप आ गया जो कि आया है फोर्टी फाइव से फोर्टी सेवन की एज तक ओवरलैप। तो ओवरलैप जब भी फेट लाइन में आता है, ऐसे लोग क्या करते हैं, या तो वो अपनी जगह बदलते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, या अपनी नौकरी बदलते हैं। तो आप कब तो जॉब करते नहीं हो तो आपकी जगह में भी उस टाइम बदली होगी। मैंने आपसे नहीं पूछा, आपने वैसे कहा था कि आप कोलकाता में काफ़ी टाइम से रह रहे हो, लेकिन फोर्टी फाइव से फोर्टी सेवन की एज में कुछ इस तरह से कुछ हुआ है, तो वो आप देख लेना। और उसके बाद फिर से आपका यहाँ पे एक फ़िश साइन जैसा ही फॉर्मेशन बन रही है। तो पैसे के मामले में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सब सब ठीक ठाक है। हाँ, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ओवरलैप आ रहे हैं आपकी इसी एज में, सिक्सटी वन की एज में ही ओवरलैप बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। तो आप पूछ रहे थे कि आपका हो सकता है कि नहीं, इस जगह से आप शिफ्ट हो सकते हो, तो पॉसिबिलिटी है, हो सकते हो आप शिफ्ट एक दो सालों में मे बी हो सकता है आप कहीं और चले जाओ। तो बाकी लास्ट में आ गई फिश साइन, तो वो सबसे अच्छा साइन है। और साथ में आ गया फॉरेन कनेक्शन भी। फॉरेन कनेक्शन भी हो सकता है, आउट ऑफ कंट्री भी जा सकते हैं, आउट ऑफ स्टेट भी जा सकते हैं, या फिर अपने इंडिया में ही रह के आप एकदम से जहाँ पे माहौल वगैरह चेंज हो जाए, कल्चर चेंज हो जाए, ऐसी जगह पे जाके भी आप रहना शुरू कर सकते हैं। तो इसका ये भी मीनिंग बनता है। तो मैंने आपकी फेट लाइन के बारे में बता दिया। तो आपकी मर्करी लाइन जो है वो भी अच्छी है, काफ़ी सारी हैं एक्चुअल में। तो आपकी जो पेट की आपको जो प्रॉब्लम है वो पेट से रिलेटेड है तो वो आपके हाथ पे साफ साफ है, क्योंकि आपके हाथ में जो हेल्थ, ये मर्करी लाइन भी होती है, हेल्थ लाइन भी होती है, ये इतनी ज़्यादा है कि बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा और पतली पतली अगर मर्करी लाइंस आ जाएं छोटी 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 छोटी, तो वो पेट से जुड़ी हुई प्रॉब्लम दे सकती हैं, जो कि आपको इसने ये चीज़ दी है। तो यहाँ से मुझे साफ पता चल गया कि आपको पेट की प्रॉब्लम क्यों है, तो ये वही चीज़ आपको इसने दी है। काफ़ी सारी हैं ये मकरी लाइंस, बहुत ही ज़्यादा हैं, जो कि यहाँ पे इतना सारा इन्होंने बनाया हुआ है, ऐसे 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 करके जा रही हैं, तो वो ये साफ साफ दिखा रही हैं कि आपको पेट से जुड़ी हुई प्रॉब्लम रहेगी अपनी लाइफ में। तो अब हम देख लेते हैं आपकी यहाँ पे जो मैरिज लाइंस हैं उनको। आपकी जो मैरिज लाइंस हैं, मैं बार बार फोटोग्राफ्स आपको मतलब आपके बेटे को कह रही थी कि क्लिक करो क्लिक करो, क्योंकि मुझे दिख ही नहीं रही थी। एक दो फोटोग्राफ्स में तो बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा था कि हैं। तो यहाँ पे मैंने देखा आपकी जो मैरिज लाइंस हैं, एक तो मुझे मिल गई ये वाली, और उसके बाद यहाँ पे है छोटी सी एक। तो आपने बताया कि आ, मतलब आपकी शादी 19 की एज में हो गई थी। तो यहाँ पे जो मैरिज लाइंस बन रही हैं वो काफ़ी ऊपर जाके बन रही हैं। नीचे यहाँ पे शायद एक मैरिज लाइन और है जिसने कि आपकी शादी ज़रूर करवाई होगी। कोई भी लाइन आके ऐसे कट नहीं रही है, ऐसे नीचे नहीं जा रही है। तो मैं ये आपकी मैरिज लाइन को देख के ये प्रेडिक्ट कर सकती हूँ कि हाँ, हेल्थ में इश्यूज रह सकते हैं आपके हस्बैंड की, लेकिन कोई बड़ी चीज़ नहीं होगी। तो ये चीज़ है, ये यहाँ से बिल्कुल साफ पता चल रहा है। और आपकी मैरिड लाइफ ही ठीक ठाक गई है, जो कि ये मैरिज लाइन बता रही है। तो हम दूसरी इमेज में भी जाके देख लेते हैं एक बार, और भी बहुत सारी इमेजेस मैंने आपसे मंगवाई थी। ये है जो कि सेम दिखा रही है, वही चीज़ दिखा रही है, और भी हैं। तो सारी की सारी जो है ऐसी हैं, सब जगह डिफरेंट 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 आया है, लेकिन एक जो लाइन है मुझे साफ क्लियर जो दिख रही है उसको देख के मैं बोल सकती हूँ कि हाँ ठीक है, मतलब इतना कुछ नहीं है। थोड़ी बहुत प्रॉब्लम तो मुझे दिख रही है। जैसे मैंने आपसे पूछा था कि आपकी मैरिज में प्रॉब्लम तो नहीं आई थी, आराम से हो गई थी ना, कि शादी में कुछ ऐसी प्रॉब्लम, तो क्योंकि थोड़ा सा मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे एक जगह पे प्रॉब्लम है, ब्रांच बना रही है वो, तो मे भी हो सकता है कि ऐसा कुछ हुआ हो कि थोड़े बहुत झगड़े वगड़े ये वो आपके ज़रूर रहे होंगे, आ, मतलब क्योंकि ये वही चीज़ दिखा रही है। बाकी आपके हाथ पे तो कोई भी ऐसी चीज़ मुझे नहीं दिखी कि बहुत झगड़े जैसे बढ़ जाना तो उसके बाद फिर कुछ और जैसे डाइवोर्स तक की नौबत आ जाना, वैसा कुछ भी नहीं मुझे दिख रहा है। लेकिन हाँ ये है कि थोड़ा बहुत मैरिज लाइन से ये दिख रहा था कि झगड़े वगड़े वगैरह काफ़ी हुए होंगे आपके ज़रूर। बाकी आपका हाथ बिल्कुल ठीक है। आ, ये रही आपके हैंड की एनालिसिस। आई होप ये आपको पसंद आई हो। मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए bye bye and take care.